Good morning students, welcome back to Simply Tutor classes. आज जो हम करने जा रहे हैं वो है हमारा सेकंड यूनिट। तो ध्यान से सुनिएगा और ध्यान से नोट्स बनाइएगा और ध्यान से पढ़िएगा। देखिए, आज हम जो चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं सेकंड यूनिट का, that is communication listening skills. Listening skills. अब हम कम्युनिकेशन हम लोग पढ़ रहे हैं, जिसके अंदर हमने पढ़ा एक सेंडर होता है जो इन्फॉर्मेशन भेजता है और एक रिसीवर होता है जो इन्फॉर्मेशन रिसीव करता है। एक स्पीकर हो गया जो बोलेगा और एक लिसनर हो गया जो सुनेगा। अब कम्युनिकेशन को इफेक्टिव बनाने के लिए स्पीकिंग के साथ साथ एक लिसनर को भी एक अच्छा लिसनर बनना पड़ता है। एक श्रोता जो होगा सुनने वाला, अगर वो खुद डिस्टर्ब ही रहेगा, अच्छे से सुनेगा ही नहीं, तो उस तक तो वो मैसेज पहुंचेगा ही नहीं जो स्पीकर पहुंचाना चाह रहा है। तो हम पढ़ेंगे कि लिसनिंग होता क्या है। सबसे पहले हियरिंग। हियरिंग क्या होता है? हियर, सुनना, सिर्फ सुना, सुन के हमने क्या किया, बस इग्नोर कर दिया। Hearing means what goes across, जो हमारे कानों को सुना। मान लो कोई बर्ड चहचहा रहा है, ठीक है, तो हमें उसकी आवाज़ सुनी ना, हमने तो सुना उस चीज़ को, हमने उसे रिटेन करके नहीं रखा, तो वो हो गया हियरिंग। अब हम लिसनिंग की बात करेंगे। लिसनिंग क्या हो गया? लिसनिंग हो गया किसी चीज़ के को पहले सुनकर उसके बारे में कोई धारणा बनाना, जिसे हम परसेप्शन कहते हैं, ठीक है। Listening can be defined as a accurate perception of what is communicated. जो हमें बताया जा रहा है उसे ध्यान से सुनना और उसका कुछ ना कुछ मीनिंग निकालना, that is listening. अब हम जब लिसनिंग की बात करते हैं, सबसे पहले सेंडिंग। सेंडिंग क्या होता है? सेंडिंग के सेंडिंग क्या हो गया? जनरली इंफॉर्मेशन को सेंड करना एक जगह से दूसरी जगह। वो कौन करेगा? वो स्पीकर करेगा या फिर सेंडर करेगा। अब रिसीविंग और बियरिंग मैसेज। रिसीविंग मतलब सुनना, कि मान लो मैं एक लिसनर हूँ, मुझे किसी ने कुछ बोला, मैंने उसे सुना, तो वो मैं रिसीव करूँगी और वो मैसेज मुझे समझ आया या नहीं डिकोड करूँगी मैं अपने मीनिंग में, मतलब जैसा मुझे समझ आता है उसके अकॉर्डिंग मैं उसका मतलब निकालूंगी। फिर मैं इवेलुएट करूँगी। इवेलुएट मतलब इसमें क्या कहा गया है वो समझने की कोशिश करूँगी और उसके बाद रिएक्शन होगा। रिएक्शन लास्ट टर्म है, ठीक है। तो वो क्या चीज़ हो गया, ये किस चीज़ पर डिपेंड करता है रिएक्शन, वो भी हमारी Listening Skills पर डिपेंड करता है। अब आगे हम बात करते हैं लिसनिंग का पर्पस क्या है। सबसे पहले सोशल होने के लिए, सोशल मान लो आपने फ्रेंड्स बनाने हैं, ठीक है, आप नई क्लास में आए, आपको सोशल बनना है, दूसरों के साथ अच्छे रिलेशन मेंटेन करने हैं। क्या बिना बोले आप अच्छे रिलेशन मेंटेन कर सकते हो? नहीं। एक अच्छे रिलेशनशिप के लिए भी आपको क्या ज़रूरी है, एक अच्छे वक्ता के साथ, एक अच्छे स्पीकिंग स्पीकर होने के साथ साथ एक अच्छा श्रोता, एक अच्छा लिसनर होना भी ज़रूरी है। आप फ्रेंड्स कब बना सकते हो? क्लास में भी आके आपने मान लो बीबीए में एडमिशन लिया, बहुत सारे अलग अलग जगह से बच्चे आए हैं, अब आप लोग फ्रेंड्स भी बनोगे। फ्रेंड्स कब बनोगे?
जब आप एक दूसरे की बात को सुनोगे और समझोगे। नेक्स्ट टू गेट इंस्पिरेशन, मुझे किसी से इंस्पायर होना है। मान लो मैं नरेंद्र मोदी जी जो हमारे प्रधानमंत्री हैं उनकी स्पीकिंग स्किल से बहुत इंस्पायर हूँ, तो मैं मैं चाहती हूँ मैं उनके साथ उनके जैसा बनूँ कि मैं उनकी तरह मैं स्पीच दे पाऊँ। तो मैं क्या करूँगी, मैं ध्यान से सुनूँगी ना वो कैसे बोलते हैं, कैसे क्या कर रहे हैं, वो ध्यान से सुनना, उसको रिटेन करना अपने माइंड में, तो वो इंस्पिरेशन के लिए भी एक अच्छा लिसनर होना, ये हमारा लिसनिंग का पर्पज़ हो जाता है कि किसी से इंस्पायर होने के लिए। टाइम पास करने के लिए क्या होते हो, मान लो टीचर तुम्हारी क्लास ले रही है, टीचर ने दस मिनट क्लास लेना बंद कर दिया, आपकी आपस में शुरू हो जाता है कि आपने आपस में चर पर शुरू हो गए अपनी गॉसिप करने में, तो वो क्या हो जाता है, टाइम पास करने के लिए भी लिसनिंग की ज़रूरत पड़ती है। और कोई नई इंफॉर्मेशन के बारे में आप जानना चाहते हो, to gain some new information, किसी नई इंफॉर्मेशन के बारे में जानना चाहते हो, तो वहाँ भी लिसनिंग की ज़रूरत पड़ेगी। उसके बाद हम बात करते हैं factors अफेक्टिंग लिसनिंग। ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो लिसनिंग को इफेक्ट करती हैं, जिसकी वजह से मतलब आपकी लिसनिंग बहुत अच्छी या बहुत ख़राब हो सकती है। फिजिकल एनवायरनमेंट सबसे पहले देखिए, अगर पीसफुल एनवायरनमेंट है तो आप सामने वाले की बात बहुत अच्छे से सुन सकते हैं। वहीं पर नॉइज़ बहुत ज़्यादा है एनवायरनमेंट में, मान लो कि आसपास कोई मशीनरी चले जा रही है और उधर से स्पीकर बोल रहा है और लिसनर सुनना चाह रहा है, क्या सुना सुनाई देगा? नहीं सुनाई देगा। आपका, आप ऑटो में जा रहे हो, रास्ते में किसी का फ़ोन आ जाता है, क्या ढंग से आवाज़ आएगी? नहीं आएगी। तो फिजिकल एनवायरनमेंट भी मैटर करता है अफेक्टिंग लिसनिंग में। उसके बाद nature and kind of work, आपके काम की नेचर कैसी है वो भी डिपेंड करेगी कि आपकी Listening Skills, लिसनिंग कैसी है। जैसे अगर आप स्टूडेंट हो तो आपको बहुत अच्छा लिसनर बनने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर आप अच्छा लिसनर बनोगे तभी आप अपने टीचर की बात को रिटेन करके रखोगे। वहीं पर अगर आपका नेचर वर्क ऐसा है कि बस आपको काम करते जाना, कोई ज़रूरत नहीं है, तो वो चीज़ भी आप अटेंशन ही पे नहीं करोगे वहाँ पर कि आपको तो आपके लिए वो चीज़ की ही नहीं जा रही। पर्सनल लाइकिंग एंड डिसलाइकिंग, मान लो आप कोई मूवी देख रहे हो, ठीक है, वो मूवी आपकी चॉइस की है तो आप बहुत अच्छे से बहुत ध्यान से उसको सुनोगे। वहीं आपको कोई बोरिंग मूवी या बोरिंग कुछ वीडियो क्लिप दिखाने लग जाएं तो आपका इंटरेस्ट आएगा उसे सुनने में? नहीं, आप इरिटेट हो जाओगे। मान लो आप क्रिकेट देख रहे हो, जिनका क्रिकेट में इंटरेस्ट नहीं है, या न्यूज़ सुन रहे हो, मान लो न्यूज़ देखने में इंटरेस्ट नहीं है, तो आप बोर हो जाओगे और आप अपने काम में लग जाओगे, आप ध्यान ही नहीं दोगे कि सामने वाला क्या बोल रहा है। तो पर्सनल लाइकिंग भी Listening Skills को इफेक्ट करती हैं। उसके बाद आता है बेनिफिट, टू गेन बेनिफिट। अब बेनिफिट मान लो यहाँ पर बेनिफिट किस तरीके से हमारे लिए फैक्टर बन गया? मान लो कोई चीज़ मेरे लिए बेनिफिशियल है, मान लो मैं कुछ बनना चाहती हूँ, मैं एंटरप्रेन्योर बनना चाहती हूँ कि मेरे को अब जा, आगे जाके अपना बिजनेस सेटअप करना है, तो वो स्पीचेस जो कि मुझे एंटरप्रेन्योरशिप सेटअप करने में हेल्प करेंगे उन्हें मैं ध्यान से सुनूँगी। और कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि मुझे डॉक्टरी वाली लाइन का कोई पढ़ाया जा रहा है और उसके बारे में बता रहा है और मेरा इंटरेस्ट ही नहीं है और मुझे कोई बेनिफिट भी नहीं मिलने वाला, तो क्या मैं उसमें इंटरेस्ट लूँगी? नहीं। तो हम क्या कर देखते हैं कि हमारा बेनिफिट किस चीज़ में है, किस बात को सुनने से हमारा फ़ायदा होगा, तो वहाँ पर जो लिसनर होगा उस बात को बहुत ही ध्यान से सुनेगा। जहाँ पर उसे लगेगा कि ये मेरे लिए रिलेवेंट ही नहीं है, इरेलीवेंट है, वहाँ पर उस चीज़ को वो अच्छे से सुनेगा ही नहीं। Next, physical present and mentally absent. ये पहले भी आपके साथ बहुत बार होता होगा कि आप क्लास में बैठे हो, टीचर लेक्चर दे रही है या टीचर आपको कुछ पढ़ा रही है, आप क्लास में तो बैठे हो फिजिकली, लेकिन आपका दिमाग चल रहा है कि यार चल वहाँ घूमने चलना था, आज तो टाउन पार्क जाना था, आज तो वहाँ जाना था। टीचर ने बोला सब कुछ गायब, क्योंकि आपका, आप तो कहाँ घूम रहे हो, सपनों में बैठे हो आंखें खोलकर, लेकिन आपका दिमाग तो टाउन पार्क में है। मेंटली एब्सेंट हो, फिजिकली प्रेजेंट हो, तो वो चीज़ भी क्या करेगी, लिसनिंग को इम्पैक्ट करेगी, इफेक्ट करेगी। ठीक है, एक और टॉपिक करेंगे बस आज के लिए, important attribute of a good listener. एक अच्छे लिसनर में क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए? सबसे पहले पॉजिटिव एटीट्यूड। पॉजिटिव एटीट्यूड का क्या मतलब है? सामने कोई स्पीच देने आया, आप लोग तो लिसनर हो, आप सुन रहे हो, आपकी क्लास चल रही है, लेकिन क्या हुआ? पॉजिटिव एटीट्यूड का क्या मतलब है? अगर आपने पहले ही नेगेटिव एटीट्यूड बना लिया तो आप कमेंट करते रहोगे, ये तो ऐसे बोल रहा है, इसको तो ऐसे नहीं बोलना चाहिए था, ये तो ये गलत बोल रहा है, इससे ज़्यादा अच्छा तो मैं ब-, बता सकती हूँ। तो ये क्या हो गया? ये एक नेगेटिव एटीट्यूड हुआ। वहीं पॉजिटिव एटीट्यूड के अंदर क्या होगा, अगर इसने कोई रेलेवेंट चीज़ बताई तो वो मुझसे मिस नहीं होनी चाहिए, वो होगा पॉजिटिव एटीट्यूड। फिर उसके बाद आ जाता है eye contact. Eye contact maintain करना भी एक तरह से एक अच्छी Listening Skills के अंदर आएगा। आई कॉन्टेक्ट कैसे? अगर आप स्पीकर के साथ आई कॉन्टेक्ट मेंटेन करके रखोगे तो आप उसकी बातों को अच्छे से ग्रैस्प कर पाओगे। उसके बाद कंसंट्रेशन। कंसंट्रेशन का क्या है? ध्यान लगाकर सुनना, जो हमने अभी बात करी थी ना, physical present but mentally absent, तो वहां पर मेंटली एब्सेंट नहीं होना है, फिजिकल के साथ साथ मेंटली भी आपको प्रेजेंट रहना है।
रिपीट the ideas कई बार ऐसा होता है कि स्पीकर बोल के अटके और भूल गए। आपने क्या करना है, उस चीज़ को रिपीट करना है, नोट डाउन करना है, ताकि जनरली सुनी हुई बात हमारी एक दिन ध्यान रह जाएगी, दो दिन, तीन दिन, चौथे दिन हम भूल जाते हैं। तो हमें क्या करना है रिटेन रखने के लिए कि जो बोला गया है, अगर हमें लगता है कि हम भूल जाएंगे तो उसे हम कहीं पर नोट कर लें, ताकि चौथे दिन भी अगर हमें वो बात याद रखनी पड़े तो हम क्या करें, वहाँ से उठाएं जो नोट्स हमने बनाए हुए थे, वहाँ से हम उस चीज़ को रिवाइज कर लें। आस्क क्वेश्चंस, लास्ट पॉइंट, कि आपको कोई प्रॉब्लम स्पीकर है, आप लिसनर हो, आपको कोई बात नहीं समझ आ रही स्पीकर की, तो आप क्या कर सकते हो, आप दोबारा से स्पीकर से क्वेश्चंस पूछ सकते हो और वो आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर देगा। तो आज हम इतना ही करेंगे इस चैप्टर का पार्ट, और आधा पार्ट हम इसका चैप्टर का नेक्स्ट क्लास में करेंगे। इसके साथ ही हमारी ये क्लास यहीं पर फिनिश होती है। Thank you so much.